नमस्कार दोस्तो प्रतेक इंसान का सपना होता है कि उसका खुद का मकान हो चाहे छोटा ही क्यों न हो पर अपना हो जो हमेशा खुशियों से भरा हो साथी वास्तु दोश से मुक्त हो कई बार लोग प्लोट खरीद कर अपनी इच्छाओं के अनुसार घर बनवाते हैं तो वहीं अज्यानता के कारण अगर वास्तु के नियमों का ध्यान न रखा जाए तो व्यक्ति को जीवन में कई तरह की आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो आज हम इस वीडियो में अपने एक्सपर्ट से जानते हैं कि पूर्व मुखी प्लोट पर मकान बनवाते समय वास्तु के किन नियमों का पालन करना चाहिए नमस्कार दोस्तों मैं कुली टीवी के दर्शुकों का स्वागत करता हूँ दर्शुकों मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि यदि आपका बड़े साइच का पूर्व मुखी प्लाट है तो उस पर घर का निर्माट कैसा करना चाहिए घर का वास्तों अकुल निर्माट मान लीजिए यह आपका प्लाट है और यह साइच कुछ भी हो सकता है एने के तीस पचास चालिस साड़ पचास सो कोई भी साइच जो बड़ा साइच का प्लाट जहां आपके पास काफी जगा खाली पड़ी हो एक और यह यू ना होके यह लंबा यू भी हो सकता है कि दिशांत ऐसी रहेंगी पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन और सड़क पूर की और इसलम पूरू की प्लाट कहेंगे को पूरू से आना जाना रहेगा आपका फोर ही का गोवर्णमेंट्स के नॉम्ट्स होते हैं कि आपको दर्वाजा वो बताते कहां रखना है दियान लखिए पूरू की प्लाट में दर्वाजा आपको हादे से इदा रखने का है कभी ऐसे नॉम्स आपके हैं उस कालोनी की जगह के कि आपको दर्वाजा यहां रखना पड़ रहा है क्योंकि इसके पास जो प्लाट है उसका दर्वाजा यहां पर इसके पास यह दर्वाजा रहेगा इसके जगह नॉम्स देखें मैंने इसकेस में यदि वो बदलने को तैयार नहीं आपको पर्मेशन यहां की नहीं देते हैं तो बहतर होगा इस प्लाट को आप छोड़ दीजेगा क्योंकि यदि आपने दर्वाजा यहां रखे कंपाउंड वाल का घर का रखे यदि घर का निर्मान किया तो आपके घर में कलह रहेगी आर्फिक स्थितिक खराब रहेगी बहुत विवाद रहेंगे मद बनाई यह से जगह पर मकान जहां आपको मजबूरी हो दर्वाजा क्या रखने की एक दूसरा जब आप बनाया तो आगे नॉम्स होते ही है यह आपको आगे जगह छोड़नी तो आप जिस छोड़िएगा कोशिश करिए चारों तक जगह छूड़ जा तो बहुती अच्छी बात है और मद्ध में इस तरह कोने पर इस तरह घर बनाईएगा कि अगने कोन इस से निचा वायवे कोन और इस से निचा इशान कोन एक दो तीम चार यह समझे आप बरसात आए और बरसात का पानी गिरते पानी यूँ भेके यूँ चला जाए इदर से बहके यूँ चला जाए इस तरीके से आपको जगह का स्लोप करना है यदि आपको wrapping तो बाटिवह आप और आप को इस चिपका के बनाना चाहते वाशु को चुपका बना सकते हैं अदिन को चेस में आपको फड़ो प्रप्षिम किया तो पुर्षों का और साथ में आर्थी स्थी बिगड़ेगी ऐसे केस में जदी आप इसको कवर करते हैं या शुरू में कवर कर लिए और घर के बराबर लेवल रखा तो ठीक है और बाद में करा तो सबसे पहले ध्यान रखिए आपको कवर एडिये का फ्लो लेवल के बराबर कर लेना चाहिए यह वो जरूरी है और इसके बाद घर में बाकी इसमें अंदर किचन और बात्रूम टौलेट कमरे केसे बेडरूम कैसे बनाना उसकी ज्वानकारी में आगले आने वाले वीडियो में आपको धूंगा रही आपके सिवरेज लाइन है तो लाइन के नहीं तो सेप्टी टेंग बनाना पड़ता है तो मद्दपूरू बनाईएगा मद्द उत्तर बनाईएगा और भूमिगत पानी की टंकी है कुवा है बोर वेले आपको जो ग्रे कलर की लाइन दी है इसे में कहीं बनाने का है जहां आपको सुजदाओं यहां बना दीवे तो आप 10 फिट छोल के 20 फिट पर यह कल दीजेगा तो यह ध्यान लखिएगा आप इन नीमों का पालन करके घर का निर्मान किया तो निश्चित मानिए कि ऐसे घरों में रहने वाले सुख़द और सरल जीवन विताते हैं पूरा परिवार तरक्की करता है और खुश ऑ्नेवड़